हेलो गाइज स्वागत है आपका खान ओलाइन में फिर से आप एक और वीडियो के साथ आप देख रहे हैं मुझे और आज मैं आपके सामने एक स्पेशल अंबॉक्सिंग वीडियो लाए हूँ आप देख सकते हैं मैंने सारे बॉक्स कंटेंट पहले ही निकाल के रख दिया है यह है वीडियो का V21E यह 5G मॉडल है जैसा कि आप देख सकते हैं ठीक है और मैंने बॉक्स कंटेंट पहले ही अन्बॉक्सिंग एक्स्पिरियंस में पहले कर चुका हूँ बट यहां पर मैंने शेयर नहीं किया था सो मैंने इस बॉक्स कंटेंट पहले से निकाल के रख ली और उपर से यहां ब्लाक के शेड आता है तो यह काफी शाइनी अच्छा लग रहा है दूसरा कलर जो है उसमें रेंबू कलर आते हैं बट यह जाथ अच्छा लग रहा तो मैंने इसी को प्रेफरेंस दी है इसके साथ एक जैली सॉफ्ट केस कवर आता है इस तरह का इंपॉर्टन चीज पावर ब्रिक आप यह देखेंगे ना 44 वाट्स पावर चार्जिंग है इसमें तो यह इस बजट सेग्मेंट में सबसे ज्यादा पावर चार्जिंग प्रोवाइड करने वाला है विवो का और विवो की चार्जिंग मुसली अच्छी होती है यह इसके पावर केबल है और यह एक स्पेशल चीज जो आपको नॉर्मल और मॉबाइल बॉक्स में नहीं मिलेगी बेसिक हैंड्स फ्री बॉक्स के अंदर और भी कुछ चीज़े हैं मैं आपको बॉक्स ओपन करके दिखाता हूं बॉक्स अपने आप में देखिए आईपियल की ब्रांडिंग के साथ आया हुआ है यह आईपियल के टाइम पे लांच हुआ है काफी अच्छा है बॉक्स के फील बहुत अच्छा है यह देखिए इसमें अन्रापिंग में आप यह देखिए सिम इजेक्टर टूल है वारंटी गाइड है यह सारी चीज़े होती है ठीक है बाकी बॉक्स कंटेंस मैंने आपको भार दिखाई दिया है तो सीधा फोन पर बात करते है हां सो जैसे आप देख रहे होंगे यहां पर जो फोन पर बॉक्स पर हाइलाइट है वह सिस्टी फॉर मेगा पिक्सल नाइट में कैमरा तो इसका कैमरा यह जो वीओ की जो वी सीरीज है यह कैमरा हाइलाइट करती है और यह 5G मोडल है वीओ वी 21 एक पहले आया था अभी य यह वाला जो लॉंच हुआ है यह है वी 21E 5G तो यह 5G है इसमें नाइट कैमरा जो है थोड़ा सा इंप्रूफ किया गया है 44 वाट्स का चार्जिंग है पहले 33 वाट्स आता था इसमें 44 वाट्स है चार्जिंग इंप्रूफ हो गई है एक और फीचर है इसकी जो राम और स् रिलाइज बाय सॉफ्टर तो इसको सॉफ्टर के थरू इन्होंने इंटिग्रेट्टेट्स आप इसके थरू आप इसे 11GB तक कर सकते हैं ठीक है बाकी बॉक्स पर और माइनर डीटेल मैं आपको सीधा फोन पे दिलाते है फोन में ने अल्यडी सेटप कर रख है आप यह दे करके इन्होंने बहुत सिंप्ल मेस्टिक दिया है सबसे अच्छी मुझे बात इस फोन की लगी है इसका जो स्क्रीन है वह 6.43 इंचिस का है ठीक है तो 6.43 इंचिस में एमोलेट डिस्प्ले आपको मिला है ठीक है और इसका एक दूसरा कलर देखिंगे यहां पर मैंने स्क्रीन पर उपन कर रखा है यह दिखाई है यह रेंबो कलर होता है इस तरह का 6.44 इंचिस की यहां पर स्क्रीन है मैं स्पेसिफिकेशन के बारे में जादा नहीं बताऊंगा फोन का एक्स्पिरेंस शेयर बैटरी लोग बोलेंगे सबसे पहले मैं बात करता हूँ स्क्रीन की सबसे इंपॉर्टन फीचर है स्क्रीन स्क्रीन एमोलेड डिस्प्ले है प्लस जैसे आप एमाई के फोन या किसी और बैंड के लिए उसमें आजकल साइड में फिंगर्प्रिंट सेंसर आ रहा है लेकिन क्योंकि एमोलेड है वीवो में यहां पर इसमें फ्रंट में मिल रहा है तो आपको पूरी तरह से फोन है वह MI का है उसकी brightness मुझे बिलकुल दिख नहीं रही थी दिन में और यह पूरी तरह से visible था पूरी तरह से अगर दोनों की brightness पूरी complete कर देंगे तो यह बहुत अच्छे से दिख पा रहा था एक तो AMOLED डिस्पले है कलर पंची है आइकन न्यू है प्लस अगर OS की बात कर यह एक जीबी प्लस फोर जीबी मतलब आप तीन जीबी तक एक्सेंड कर सकते हो यह मेंचन है ठीक है तो यह और इसका पैच दिखा देते हैं कब का है यह सॉफ्ट्वेर October 22 यह पैच है तो OS Global Version इसमें 11 चल रहा है फंटच OS तो यह बहुत ही स्मूध है किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं है अब इसका USB एक USB मैंने बता दिया स्क्रीन दूसरा USB है कैमरा 64 Megapixel कैमरा है जो की Quad HD पे मतलब 4K पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है मैं आपको दिखाता होगा अभी यह देखें वीडियो रिजुलिशन आपको यह दिख रहा है आप फ्रीम्स पर सेकंड यहां पर 30 पर सेकंड 1080 पर कर सकता है यह ठीक है और अब बात करते हैं फोटो की यहां पर मैं आपको कैमरा दिखाता हूँ यह देखिए 64 Megapixel पे यह आपको दिख रहा होगा सामने दिखता है ठीक है प्लस यहां पर लाइट मोड है फ्लाश है और बेसिक जितने भी फीचर्स है सारे अच्छे है इसके और कैमरा मैंने यूज किया कैमरा के सेंपल्स भी आपको दिखाऊंगा मैं ठीक है कुछ सेंपल्स को दिखाना चाहता हूँ मैं यह देखिए आउटडोर का स्किन को थोड़ा सा यह कर देता है और कुछ फूट के भी दिखाता हूँ मैं यह देखिए कुछ इस तरह से पिक्चर्स आते हैं इसके यह देखिए स्किन टोन को कुछ ऐसे कर देता है यह थोड़ा ज्यादा ही इसमें ब्यूटी मोड अड़ है बाकि ओवराल फोन का जो फील है बहुत ही अच्छ पे मार भी देखेंगे 27,990 है मैं लेटस ओनलाइन प्राइस देखता हूँ इसका यह देख सकते है आप यहाँ पर वीवो का जो प्राइस है यहाँ पर मेंचन है वीवो 21G डार्क परल जो कलर मेरे पास है सीम कलर ठीक है यह 24,990 का है यह ठीक है बाकि जो आपको डील मिल ज ब्लू काफी अच्छा लग रहा है सेटल कलर है किसी के भी हाथ में अच्छा लगेगा और फोन बहुत ही कॉम्पक्ट है बहुत ही कॉम्पक्ट है बैटरी की अब बात कर लेते हैं बैटरी इसमें जो दी गई है वह 4000 एमेज की है उमानता हूँ मैं थोड़ी सी बैटरी जादा लग सकता है कि जो इन्होंने हार्डवेर सॉफ्वेर कॉम्बिनेशन उसके आप से लेकिन अगर आपको क्वालिटी और थोड़ा प्रीमियम नेस्ट है तो इसका जो बिल्ट क्वालिटी है वो प्रीम है ओल्दो यह प्लास्टिक है बड़ी ग्लास की तरह फिनिश लगता है पूरा स्क्रीन पे भी प्रोटेक्शन है अब तो मैंने इस पे अलग से उपर भी लगा लिया है बट सिल यह प्रोटेक्टेड है दोनों तरफ से और इसका जो कॉम्बिनेशन है बैटरी के साथ चार्जर का यह चार्जर मैंने देखा एक गंटे से कम समय में यह चार्ज कर दे रहा है फोन को बहुत तेज चार्जिंग है इसकी जो लेमन टर्म में बोलूना एक्स्पीरेंस जो है और अगर फ्रंट की मैं बात करूं कैमरे की मैंने बता दिया बैक कैमरा 64 है फ्रंट कैमरा आप देखेंगे है सेल्फी कैमरा 32 मेगा पिक्सल का है इसका औ यहाँ पर एक स्पीकर है यहाँ पर एक माइक है और जो आपकी सेकर जो सिम कार्ड रोट स्लॉट वह यहाँ पर है टाइप सी पोर्ट है अब थाइप सी स्टेंडर्ड हो चुका है तो ओवराल फ़र्म फेक्टर फील अच्छा है और आप देखेंगे ब्लुटूथ का फर् कर रहा है तो मेरे साब से और इसका जो प्राइस से पच्छी सार रुपे थोड़ा सा ज्यादा है दो से तीन अजार रुपे शयद आपको जादा लगी है लेकिन जो क्वालिटी ये प्रोड़ा चाइट सो थैंक्यू गाइज थैंक्यू फर वाचिं अल दर वीडियो और ये वीडियो आपको अच्छह लगा तो लाइक करिए शेर करीजे और सब्स्क्राइब करिये मेरे चैनल के अजार स्याद आप लोग ऑशेर कर सकते हैं थैंक्यू फर वाचिंग